Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों बात करने वाले हैं आज की नई और बिल्कुल फ्रेश रिक्रूटमेंट के बारे में, जो कि वैकेंसी रिलीज की गई है भेल की तरफ से, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड की तरफ से 2024 की ये पहली सरकारी नौकरी की वैकेंसी निकल चुकी है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। That is great opportunity. बहुत बड़ी महारत्ना सेक्टर की, यानी कि पीएसयू की सबसे बड़ी महारत्ना सेक्टर की जॉब है भेल, आपको पता ही होगा। और यहाँ से मिनिमम अगर मैं बात करूँ तो आईटीआई स्टूडेंट के लिए दो साल से रिक्रूटमेंट नहीं आई है। हालांकि ये वैकेंसी जो रिलीज़ की गई इंजीनियरिंग कैंडिडेट के लिए है। देखिए ये वैकेंसी स्पेशली रिलीज़ की गई है फॉर इंजीनियरिंग कैंडिडेट के लिए, लेकिन वैकेंसी भेल की तरफ से निकलनी शुरू हो चुकी है, तो आपको भर्तियां लगातार देखने को मिलेगी। अब बात उठती है कि आईटीआई स्टूडेंट की कब जारी होगी। पिछले अगर मैं बात करूं तो 2022 के बाद इस तरह से कोई भी परमानेंट जॉब या फिर कोई भी रिक्रूटमेंट भेल की तरफ से आई नहीं है। एक मस्त वैकेंसी जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट वालों के लिए गुड न्यूज़ हो। तो गुड न्यूज़ है कि भेल की तरफ से वैकेंसी निकलनी शुरू हो चुकी है। तो अब आप, मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आईटीआई वालों की वैकेंसी कब तक आ सकती है 2024 में। इतना कंफर्म है 2024 में आपकी वैकेंसी आएगी और एक बहुत अच्छी मात्रा में वैकेंसीज भेल की तरफ से देखने को मिलेगी। तो चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज सबसे पहले देखते हैं नोटिफिकेशन जिसकी रिक्रूटमेंट रिलीज़ की गई है। आफ्टर देन हम बात करेंगे कि आईटीआई वालों की वैकेंसी कब तक आ सकती है और कौन सी पोस्ट पर आती है, मैं ये भी बताऊंगा, कौन से ट्रेड के लिए आती है, क्या एलिजिबिलिटी कंडीशन होता है। ओके, तो वीडियोस को ध्यान से सुनना, मैं बराबर बोल रहा हूँ। वैकेंसी रिलीज़ की गई है इंजीनियरिंग कैंडिडेट के लिए, आईटीआई वालों की कब निकलेगी मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ, और उनका सिलेबस एंड ट्रेड कौन कौन से ट्रेड के लिए निकल सकती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, साथ में आप अपना आईटीआई का ट्रेड या फिर डिग्री की ब्रांच आप जरूर कमेंट करें। सो गाइस, सबसे पहले देखेंगे जो अभी नोटिफिकेशन निकाली गई है फॉर ईटी के लिए, उसके बाद हम देखेंगे कि आईटीआई स्टूडेंट के लिए वैकेंसीज किस पोस्ट के लिए आती है और 2024 में कब तक वैकेंसीज आ सकती है। वैकेंसी देखो, recruitment of experience engineering professional for electronics division EDN Bangalore से निकाली गई है। ईडीएन इलेक्ट्रॉनिक्स मतलब ये नहीं कि सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक्स वाले अप्लाई कर सकते हैं, बहुत सारे ब्रांच एलिजिबल है, बट एक्सपीरियंस भी रिक्वायर्ड है। तो चलिए नोटिफिकेशन देखते हैं। तो गाइज ये है official notification Bharat heavy electricals limited, जो मैंने अभी आपको बताई, experience engineering professionals on lateral basis for electronics division EDN बोलते हैं इसे, बेंगलोर में। यानी आपकी जॉब लोकेशन कहाँ होगी, बेंगलोर में आपकी जॉब लोकेशन यहाँ पर मिलने वाली है। वेरियस पोस्ट पर रिक्रूटमेंट है। सीनियर इंजीनियर टोटल 19 पोस्ट है, डिप्टी मैनेजर में टोटल 10 पोस्ट है और सीनियर मैनेजर में टोटल 4 पोस्ट है। टोटल 33 पोस्ट पर रिक्रूटमेंट रिलीज़ की गई है, जो कि एक बेहतरीन सरकारी नौकरी है। देखिए मैं पहले बता चुका हूँ इसमें एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड होगी क्योंकि एक्सपीरियंस प्रोफेशनल्स की ही रिक्रूटमेंट है। तो थोड़ा शॉर्ट्स में आपको बता रहा हूँ, ध्यान से वीडियोस को देखिएगा।
सीनियर इंजीनियर पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में रिक्रूटमेंट है तो B BTech BSc engineering electrical electronics कर रखें, आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर मिनिमम फाइव ईयर की एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। बत्तीस साल एज लिमिट यहाँ पर सबके लिए होने वाली है। एज लिमिट चेंज होगी एक्सपीरियंस अकॉर्डिंग। मैकेनिकल ब्रांच के लिए रिक्रूटमेंट है तो यहाँ पर B BTech mechanical engineering apply कर सकते हैं, एक्सपीरियंस सेम होगी। फिर आपकी यहाँ पर देख सकते हैं आर्किटेक्ट की रिक्रूटमेंट है तो बीटेक आपने कर रखे हो इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग या फिर कम्युनिकेशंस में तो अप्लाई कर सकते हैं इसमें, बट इसमें हाईली सैलरी है, तो जो मिनिमम सैलरी होगा वही मैं आपको बताऊंगा। एम्बेडेड में रिक्रूटमेंट है तो बी बीटेक इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग या फिर कम्युनिकेशन एलिजिबल है, फाइव ईयर की एक्सपीरियंस है। एक आपका डेवलपमेंट में रिक्रूटमेंट है बट इसमें हाई एक्सपीरियंस है। फिर आपका मॉड्यूल डेवलपमेंट में वैकेंसी है बी बीटेक इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए, कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग या फिर कंप्यूटर साइंस वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, फाइव ईयर की मात्र एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड की गई है। फिर आपकी यहाँ पर देख सकते हैं सीनियर डेवलपमेंट में B BTech electronics and electricals वाले कम्युनिकेशन एलिजिबल है, फाइव ईयर की एक्सपीरियंस, बत्तीस साल एज लिमिट। देन आपको फिर से मिल जाएगी यहाँ पर एक और रिक्रूटमेंट पीसीबी डिजाइन में, यहाँ पर भी B BTech electronic communication electronics eligible है, मिनिमम फाइव ईयर एक्सपीरियंस है। फिर आपको यहाँ पर मिल जाएगी एम्बेडेड यानी कि मॉडल, जितने भी बी बीटेक स्टूडेंट हैं इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन या फिर इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग भी अप्लाई कर सकते हैं, टेंशन ना ले, एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, अदरवाइज कहीं पर सी एस एंड I T की भी वैकेंसीज है और मिनिमम फाइव ईयर की एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड होगी। ये जो पोस्टें मैं आपको बता रहा हूँ ये सारी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, एक्सपीरियंस की रिक्वायर्ड वैकेंसीज आउट की गई। ओके, कई सारी पोस्ट है, आप एक बार एक बार इसको ज़रूर चेक कर लीजिएगा। यहाँ पर कैटेगरी वाइज पोस्ट आप देखना चाहते हैं जो कि यहाँ पर बताई गई है। सैलरी मैं बता चुका हूँ, senior engineer E two grade के लिए सत्तर हज़ार से दो लाख मिलेगी, डिप्टी मैनेजर वालों के लिए अस्सी हज़ार से दो लाख बीस हज़ार मिलेगी और सीनियर मैनेजर वालों को एक लाख से लेकर दो लाख साठ हज़ार आपको सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। अब जैसी भैया आपके पास एक्सपीरियंस है वैसी सैलरी आपको यहाँ पर मिलेगी। एज में सारे कैंडिडेट को रिलैक्सेशन मिलेगी, अप्रॉक्सीमेटली फाइव ईयर की candidate ordinarily domicile the state of Jammu Kashmir है तो उसको मिलेगी। बाकी बात ओबीसी एसटी एससी हैं जो गवर्नमेंट गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए मिलती है तो सेम सैलरी आपको मिलेगी। पर्सनल इंटरव्यूज़ के माध्यम से यहाँ पर आपकी पोस्टिंग सिलेक्शन किया जाएगा। एप्लीकेशन चार्ज लगने वाला है आपका सारे कैंडिडेट का 400 प्लस अठारह परसेंट जी एस टी, तो चार सौ बहत्तर रुपये आपको एप्लीकेशन चार्ज यहाँ पर लगेगा। ये ऑल कैंडिडेट के लिए चार्ज है। तो जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है फॉर्म आपको ऑनलाइन फिलअप करनी है, ओके। और ऑनलाइन फिलअप करने के बाद आपको एप्लीकेशन प्रिंट आउट निकाल के रिक्वायर्ड जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको अटैच करके आपको तीन अप्रैल 2024 से पहले दिए गए एड्रेस पे आपको जो है वो सेंड करनी होगी। सबसे पहले 11 मार्च से फॉर्म शुरू है, 31 मार्च तक लास्ट डेट है और हार्ड कॉपी जो सेंड करने की डॉक्यूमेंट्स के साथ जो है वो तीन अप्रैल तक है। इसकी हार्ड कॉपी ऑनलाइन जो आप फॉर्म निकालोगे इसके लिए पाँच अप्रैल 2024 तक है। तो ये रही गाइस इंजीनियरिंग रिक्रूटमेंट जो अभी आपने देखा। अब हम बात करते हैं आईटीआई स्टूडेंट के लिए, क्योंकि गाइस जितनी भी इंडिया में जॉब की वैकेंसीज है, चाहे ऑर्डिनेंस फैक्ट्री हो, डीआरडीओ हो या डिफरेंट की जो भी सेक्टर हो, सबसे ज़्यादा वैकेंसीज का वेट करवा रहे हैं ना तो भेल। क्या इस भेल की अगर मैं बात करूं तो 2013 फिर 15-16 यानी उसके बाद कोई भी इस तरह रिक्रूटमेंट देखने को नहीं मिली। I think 2016 के बाद जो एक बढ़िया वैकेंसीज निकाली गई हो यार, यानी कि जो एक अच्छी खासी पोस्ट पर परमानेंट जॉब्स के लिए वैकेंसीज हो। आईटीआई स्टूडेंट के लिए जूनियर आर्टिसंस की रिक्रूटमेंट आती है भेल में, ध्यान रखना। जूनियर आर्टिसंस बोलते हैं, ये एक पोस्ट होता है भेल में। और जब भी रिक्रूटमेंट पहले आती थी, अप्रॉक्सीमेटली मान के चलो कि बीजेपी गवर्नमेंट से पहले जब वैकेंसी आती थी तो 800, 400 इस तरह करके वैकेंसी आती थी। बट जब से ये बीजेपी गवर्नमेंट आई है, होपफुली मैं कभी पॉलिटिकल नहीं होता, लेकिन फिर मैं आपको गवर्नमेंट का इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि उसके बाद इस तरह के डिपार्टमेंट में वैकेंसी बहुत कम हो चुकी है, चाहे जितनी भी पीएसयू सेक्टर की आप जॉब्स मान लो। खास करके भेल तो कभी वैकेंसी निकाली नहीं उस तरह का यार 2014 के बाद। चलिए मैं आपको प्रूफ दिखाता हूँ। हमको सर्च करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा, बहुत रिसर्च करके मैं आपके लिए वैकेंसी लाया हूँ। देख सकते हैं 2010-11 में वैकेंसीज आई थी, जूनियर आर्टिसंस बोलते हैं, इसमें ड्राफ्टमैन वगैरह की पोस्ट थी, बट जो आर्टिसंस की रिक्रूटमेंट होती है वो आईटीआई स्टूडेंट के लिए होती है। डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड में रिक्रूटमेंट थी, थोड़ा ब्लर नजर आ रहा होगा, कोई बात नहीं। नेक्स्ट देखा तो गाइज ये लेटेस्ट रिक्रूटमेंट है 2013 की, आप देख सकते हैं ये 2013 की वैकेंसी है, द पोस्ट ऑफ आर्टिसन। बहुत मस्त वैकेंसी आई थी। सोचो 2014 से पहले कितनी अच्छी वैकेंसी निकलती थी, 800 पोस्ट पर रिक्रूटमेंट आई है। 2011 में वैकेंसी आई थी, फिर 2010 में भी आई थी, 2012 में भी आई थी, ये 2013 यानी हर साल कम से कम वैकेंसी देखने को मिल रही थी उस टाइम। वैकेंसी देखो यार कितनी वैकेंसी है, 800 पोस्ट। अभी मैं आरटीआई लगा चुका हूं, जितने भी स्टूडेंट हैं आपको कमेंट करने की ज़रूरत नहीं, मैं आरटीआई भेल में लगा दिया हूँ। एक बार मैं लगाया था, उसका जवाब नहीं मिला है। मैं पहले बता दूं, मैं आना आरटीआई लगाया है कि टोटल कितने पोस्ट खाली है और कब तक वैकेंसी निकल सकती है। तो पहले 800 900 इस तरह पोस्टें आती थी, अब एक भी पोस्ट नहीं आती है। पिछले 2022 में 75 पोस्ट पर रिक्रूटमेंट जो कि कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे आई थी, बस उसके बाद कोई जॉब्स नहीं निकाली गई है। तो एक बार ट्रेड आपको नजर आएगा, इससे ये देखने को मिलेगा कि कौन-कौन से ट्रेड के लिए वैकेंसी आती है। तो देखो मशीनिस्ट की आती है, टर्नर की आती है, फिटर की आती है, black smith, welder, carpenter, electrician. तो इस तरह की रिक्रूटमेंट निकलती है आ, आपकी जूनियर आर्टिसन की या फिर आर्टिसन की भेल में। एक रिक्रू-, एक रिक्रूटमेंट ये भी निकाली गई थी जो कि 2017-18 में निकाली गई थी। तो आप देख सकते हैं ये लेटेस्ट रिक्रूटमेंट 17-18 में थी, बट उतनी खासी पोस्ट पर नहीं थी। और ये आपका टेन्योर बेसिस पे था, यानी कि परमानेंट नहीं था। देख लो बीजेपी बाद, बीजेपी के बाद जो है परमानेंट वैकेंसी नहीं था, ये आपका टेन्योर बेस पे था, जहाँ पर वेल्डर, फिटर, मशीनिस्ट की तरह अलग-अलग पोस्ट पर रिक्रूटमेंट थी और ये भी आर्टिसन की पोस्ट थी। तो ये एक चीज़ समझ आ रही है ना कि वैकेंसी 2014 के बाद भेल में निकली ही नहीं, 2013 ही लास्ट था, उसके बाद कोई भी वैकेंसी परमानेंट बेसिस पे नहीं निकाली गई, क्योंकि मैंने काफ़ी रिसर्च किया। बट नो टेंशन, मैं इस पे आरटीआई लगा चुका हूँ, देखता हूँ कितनी पोस्ट खाली है। और हालांकि इतना समझ लो 2024 में आपकी वैकेंसीज आएगी, ये कंफर्म है। भेल से वैकेंसी निकलनी वैसे भी शुरू हो चुकी है और इसकी सिलेबस जूनियर आर्टिसन को लेकर मैं आपके लिए वीडियो बनाऊंगा कि क्या सिलेबस होता है इसमें, कैसे आपको तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट को नहीं पता होगा कि जूनियर आर्टिसन आर्टिसन की पोस्ट होती है भेल में, एक्चुअली निकली ही नहीं तो कहाँ से पता होगा। ओके गाइस, तो थोड़ा वेट कर लो, भेल की तरफ से वैकेंसी 2024 में देखने को मिलेगी। और अप्रॉक्सीमेटली कब आ सकता है, तो ये वैकेंसी आपको अगस्त से सितंबर के बीच में वैकेंसी देखने को मिल सकती है, यानी कि आपके पास टाइम है अगस्त से सितंबर के बीच में। तीन रिक्रूटमेंट अगस्त से सितंबर में ज़बरदस्त आएगी। पहली देख लो, पहला निकल सकती है आपका भेल, ये हंड्रेड परसेंट नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि मेरा जैसे ही रिप्लाई आ जाता है आरटीआई का उसके बाद मैं आपको बोल लेगा, लेकिन फिर भी 2024 में निकलेगी। भेल आएगी। दूसरी आएगी नोटिफिकेशन एनसीएल यानी कि नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड, ओके। और ये तीसरी निकलने वाली है बीएआरसी और डीआरडीओ यानी कि defence research and development organisation September 11 की। तो सारे वैकेंसीज के लिए तैयार रहिए, आपकी मस्त रिक्रूटमेंट आने वाली है। आचार संहिता यानी इलेक्शन के बाद, इलेक्शन के बाद दो महीने का टाइम अप्रॉक्सीमेटली लगेगा, देन अगस्त से सितंबर में आपकी वैकेंसीज आएगी। ओके गाइस, बाकी बात आरटीआई डाला हूँ, आप खुद भी डाल सकते हैं जाके, और कुछ एक्स्ट्रा डाउट हो कमेंट करके बताइएगा। होपफुली वीडियो यूजफुल लगी हो, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।